Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 12th के फ्लेमिंगो बुक से The Rattrap स्टोरी देखेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये कहानी एक रैट ट्रैप पेडलर की है जो कि बहुत बुरे कंडीशन में होता है। उसका जो कपड़ा होता है वो भी फटा चीटा होता है और बहुत गंदे तरीके से दिख रहा होता है। ऐसा प्रतीत होता है कि वो भुखमरी से जूझ रहा है। इस कहानी में हमें ये भी पता चलेगा कि इसका ना घर होता है ना इसके पास पैसा होता है, इसलिए कभी-कभी ये भीख मांगा करता है और कभी-कभी चोरी भी किया करता है ताकि इस दुनिया में वो अपने आप को सर्वाइव करा सके। पेडलर की जो लाइफ रहती है वो बहुत लोनली लाइफ रहती है और इसका ख्याल रखने के लिए कोई भी नहीं होता है। एक दिन की बात है कि उसके दिमाग में ये बात आता है कि ये पूरी दुनिया जो है ना वो रैट ट्रैप है और अगर इस रैट ट्रैप को हम टच करते हैं तो हम लोग उसमें फंस जाएंगे और उससे बाहर कभी भी नहीं निकलेंगे। उसके बाद वो ये बात सोचते हुए आगे बढ़ता है कि जो लोग हैं वो इस रैट ट्रैप में फंस चुके हैं। एक ठंडी शाम में वो एक कॉटेज के पास पहुंचता है और वहां पे रहने की गुजारिश करता है। वो झोपड़ी ओल्ड क्रॉफ्टर का होता है जो कि उस कॉटेज में रहता है और पेडलर को कहता है ठीक है आप अंदर आ जाइए। क्योंकि क्रॉफ्टर भी बहुत अकेले रहा करता था तो इसको भी कंपनी चाहिए था और इसी की वजह से पेडलर को अपने आवास में बुलाया। उसको गरम-गरम खाना खाने को दिया, यहाँ तक कि तंबाकू भी दिया स्मोक करने के लिए और उसके बाद वो कार्ड्स खेले और बात करना स्टार्ट कर दिए। पेडलर को पता चलता है कि क्रॉफ्टर थर्टी नॉर्स घर में रखा हुआ है। थर्टी नॉर्स यहाँ पे पैसे की बात की जा रही है और वो पैसा गाय के दूध से जो क्रीम निकलता था उसे बेच के वो कमाया रहता है और ये बात पेडलर को स्वयं क्रॉफ्टर बताया होता है और उसको दिखाया भी होता है कि कहाँ पे वो क्रॉफ्टर पाउच बना के वो पैसा रखा है। एक खिड़की होता है, खिड़की के फ्रेम के बगल में उसे लटका के वहां पे रखा होता है। पेडलर के दिमाग में खुरफात चलता है और वो इंतजार में रहता है कि अगले दिन जैसे ही क्रॉफ्टर वो जगह छोड़ेगा वो उसका पैसा चुरा के वहां से रफू चक्कर हो जाएगा। और फाइनली जब क्रॉफ्टर अपना वो कॉटेज छोड़ के बाहर जाता है तो पेडलर उसका पैसा चुरा लेता है और चुराने के दौरान वो इस तरीके से पैसा निकाला होता है उसमें से कि किसी को पता भी नहीं चले कि इसमें से पैसा गायब हुआ है, क्योंकि उसमें से जो पोटली रहता है उस पोटली में से वो पैसा निकाल लेता है और उस पोटली को वैसे ही वहां पे लटका देता है ताकि सस्पेक्ट ना बने कि जो पेडलर यहाँ पे आया हुआ था उसने ये पैसा चुराया। और चुराने के बाद वो जंगल के रास्ते आगे जाने लगा। क्योंकि अभी हम लोगों ने पिछले स्लाइड में देखा जहाँ पे पेडलर को ये पता चलता है that the whole world is a rat trap. ये आइडिया उसको यहीं पे मिलता है जब वो पैसा चुरा के भागने लगता है और फाइनली वो उस जंगल में गुम हो जाता है। उसे ठंडी लग रही होती है, वहां रेस्ट चेयर होता है तो उस पर वो बैठ जाता है। उसे ठंडी लग रही होती है चूंकि उस जंगल में वो गुम हो गया रहता है। उसी समय उसके दिमाग में ये बात आती है कि this world is a rat trap. जैसे एक चूहा चीज को खाने के चक्कर में अपने आप को उस पिंजरे के अंदर कैद कर लेता है, उसी तरीके से दुनिया में लोग जो है वो पैसे कमाने के लिए, पैसा प्राप्त करने के लिए गलत रास्ता चुनते हैं और फाइनली फंस जाते हैं। और ये सारी बातें वो सोच के इस कंक्लूजन पे आया that the world is a rat trap. उसी जंगल में पेडलर आयरन मास्टर से मिलता है, क्योंकि आयरन मिल वहां पे होता है, वहां पे जाके अपने आप को थोड़ा सा वार्म फील कराता है और आयरन मास्टर से मिलता है जो कि कंफ्यूजन में था कि जो ये पेडलर है वो उसका पुराना मित्र है जो आर्मी में कभी हुआ करते थे। उसको ये आइडिया नहीं था कि वो कोई उसका मित्र नहीं है, वो एक पेडलर है, इसके बारे में कोई भी आइडिया आयरन मास्टर को नहीं था। आयरन मास्टर पेडलर को अपने घर पे इनवाइट करता है क्योंकि क्रिसमस का सीज़न चल रहा होता है और क्रिसमस के लिए ही उसको इनवाइट करता है, लेकिन पेडलर उसके इन्विटेशन को रिफ्यूज कर देता है। उसके बाद क्या होता है कि जो आयरन मास्टर की बेटी रहती है, एडला, वो आती है और बहुत इंसिस्ट करती है पेडलर को कि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आइए हमारे साथ रहिए। वहाँ पे वो जाता है, जिस तरीके की हॉस्पिटैलिटी एडला से पेडलर को मिलता है, पेडलर बहुत खुश हो जाता है क्योंकि पहले ही हम लोगों ने देखा था कि उसका केयर करने के लिए उसके पास कोई था नहीं। एक जगह वो चोरी करके आया हुआ है, दूसरी जगह उसे हॉस्पिटैलिटी मिल रहा है। इन दोनों के बीच जो पैसा चुराया होता है, उस बात को सोच के अपने आप पे ग्लानि महसूस करता है। जैसे ही पेडलर आयरन मास्टर के घर पे पहुँचता है, सबसे पहले तो उसका हुलिया चेंज किया जाता है, उसको अच्छे अच्छे कपड़े पहनाया जाता है, दाढ़ी वाड़ी रहता है, उसे सेव किया जाता है। और इसके बाद आयरन मास्टर जब उसका शकल देखता है तो वो रियलाइज़ करता है कि उसने गलती कर दिया है, क्योंकि जो वो व्यक्ति रहता है पेडलर, वो उसका कॉमरेड नहीं रहता है, उसका मित्र नहीं रहता है। और उसके बाद आयरन मास्टर के दिमाग में ये बात चलता है कि जिस व्यक्ति को वो घर पे लेके आया है शायद वो फ्रॉड होगा और उसको वहाँ से भगाने का सोचता है। क्योंकि उस समय भी पेडलर वहाँ पे रहना नहीं चाहता, लेकिन एडला वहाँ पे भी इंसिस्ट करती है उसे कि अब आए हो तो हम लोग के साथ रहो, क्रिसमस एंजॉय करो, उसके बाद जाना। और साथ ही साथ मिलके आयरन मास्टर और उसकी बेटी और ये पेडलर तीनों एक साथ क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। अगले दिन क्या होता है कि आयरन मास्टर और एडला को पता चलता है कि ये जो पेडलर था वो थीफ था, क्योंकि अगले दिन जब आयरन मास्टर और उसकी बेटी चर्च में गए तो वहाँ पे ओल्ड क्राफ्टर के साथ जो घटित घटना थी उसके बारे में उनको पता चला था। जिस तरीके से ओल्ड क्राफ्टर ने बताया कि एक अजनबी था जिसको हम नहीं पहचानते थे, उसको घर पे रखे हुए थे और शायद उम्मीद यही है कि वही पैसा लेके गया होगा। ये सुनते ही एडला और आयरन मास्टर अपने घर वापस आते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में ये बात होता है कि घर पे जो भी सिल्वर से बने हुए चीज है वो व्यक्ति उसे भी चुरा लिया होगा। जब वो घर पे आते हैं तो वो लोग सरप्राइज़ हो जाते हैं ये चीज देख के कि पेडलर जो रहता है वो कुछ भी नहीं चुराया होता है, वो एक नोट लिख के एक छोटे से रेड ट्रैप जैसा एडला के लिए छोड़ के गया होता है। उस नोट में और कुछ नहीं होता है, वो एडला को थैंक्स बोल रहा होता है कि जिस तरीके का काइंडनेस उसके साथ दिखाया गया है आज तक कभी भी किसी ने नहीं दिखाया। उस नोट में यह भी लिखा रहता है कि जिस तरीके का हॉस्पिटैलिटी उसने पेडलर को दिखाया, वो world being a rat trap वाले कंडीशन में फंस चुका था, उससे उसको निकालने में मदद मिला। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह हुआ कि उस नोट्स के साथ साथ पेडलर ने क्रॉफ्टर का पैसा भी वहीं पे छोड़ गया था और उस नोट्स में यह भी लिख दिया था कि ये जो पैसा है वो क्रॉफ्टर का है, उसे वापस कर दीजिएगा। और फाइनली यहाँ पे आपका ये कहानी समाप्त हो जाता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.